सखील साब जैसेल भाई वॉजली आली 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 है आपको आली ए अरे लिए मुमी ने भाइक या पैछा मई इतना शोड वनादिया यार क्या कर दिया तूने वेरा ओंत शोड़ा विडियो वना दिया अरे वाई याप लोग ना बहुत दिन पहले आया था मैं फिर आपने बोला थे कि सबूत लेकर आना फिर उसके बाद थोड़ा टाइम चला गी आया था तो मैं नहीं आ पाया तो मैं आपको लिंग भेजो अपने मेरा स्वार्ट बना था अभी थक है आपने लोग ने हटाया कर दो मुझे मैं बटा दूंगा कोई मुश्किल ने है ठीक है तक क्या है सेल वाई याणात्य है तो बहुत को मैं लोग है कोई क्र दो मुझे मैं बटा दूंगा जाता तो इसलिए आए फिर आप डिसकस करेंगे और फिर आपकी बात में शौड बनेगा तो मसला नहीं होना चाहिए फिर आपको आरे मद बनाऊ ना इसे टॉपी के बात करते हैं भाई देखो यहां पर अगर आ रहे हो दैट मींस कि आपका कंसेंट है कि आप अपनी मर्जी स पहुंचे तो डेफिनेटली हम तो करेंगे भाई किसी वज़े से पहले ही कह रहा हूं आपको डिसक्रेशन करना है मैं अभी आज के टॉपिक पर आपके साथ डिसक्रेशन करना स्टार्ट कर दूंगा लेकिन अगर शौड बनेगा उसके कोई एक उसमें से तो फिर हमको यह नहीं कहना कि उतार देना निकाल देना रिमू कर देना ठीक है तो ठीक है ऐसा में तब ज़रूरी थोई नहीं है ऐसा कोई ज़रूरी थोई नहीं है ज़रूरी नहीं कुछ हमको उसमें से मस्त माल वाला मसाला मिलेगा तो बनाएंगे अगर मसाला नहीं बनाएंगे तो बिन लुट ने वाई शॉट की बाद नहीं है उस दिन हम बोला थे की महले के कुछ लोग चांथ हैं आप लोग तो वह से पहचान जाते हैं ना वै इसे लिए बोले तो मुमिनों से आपको डर हो अधर निया भाई एक महले में रहते हैं एक जगा पर मेरे दोस्त लोग खुद तो ऐसे आपना आगया अज नोटिफिकरिशन से चलो इतना दिन बात जाते हैं थोड़ा बहुत क्या सीन है ऐसा यासो कुछ नहीं है चलो कोई नहीं एक शोट सब्सक्राइब कर देंगे इस ओके ठीक है प्यारे बाई यह बताओ कि आप एक्वालिटी पर बिलीफ करते हो पहले बताए कि कौन से बेसिस पर आप बता रहे हैं हर एक इनसान जो है वो बराबर है कोई किसी से उंचा नीचा उसकी आइडियोलोजी के बुनियाद पर नहीं है हर किसी को अपना रिलीजन फॉलो करने का हक है दुनिया के किसी भी दुने में है पिलकुल थे के इनसा लाविक बिलकुल माशाला अचे ये बताओ कि आप का अल्ला तो कुरान में ये कह रहा है क्जो अल्ला और आख मिदीन पर इमान नहीं रखते और अल्ला और रसूल ने जो चीजों को हराम किया है उसको हराम नहीं समझते और दीने हग को कबूल नहीं करते तो ऐसे लोगों से लडाई करो यहां तक कि वो जलील होके जिजिया दे तो भाई यह इक्वालिटी और फ्रीडम आफ रिलिजिन यह कहां चले गया? नहीं मानने पर लडाई क्यों करना? नहीं भाई यह उनलोग के लिए वो लगए जो एक्शले मुसलिम जो यह रखते हैं उनलोग के लिए जो नौन मुसलिम है उनलोग के लिए एक्शले नहीं नहीं है यह चीज़ ठीक है? पहले बाद तो यह नहीं नहीं एक में दूख मैं आपको बताता हूँ यह देख कुरान की आयत पहले दिख लेंगे बाद में तफसीर में जाएंगे जो आले किताब में से खुदा पर इमान नहीं लाते ठीक है, सबसे पहले तो इमान नहीं लाना मुसल्मान तो इमान लाते हैं और ना रोज आ snocü पर यकीन रखें मुसल्मान कियामत के दिन पर भी यकिन रखता है यहाँ पर उन लोगों की बात हो रही है कि जो आखिरत पर इमान ही नहीं रखते अगर इमान ही नहीं रखेगा तो मुसल्मान नहीं होगा और ना इन चीजों को हराम समझते हैं जो खुदा और इसके रसुल ने हराम की है मुसल्मान भले से ही शराब पी ले लेकिन वो शराब को हराम समझता है हराम समझ के पीता है ये उन लोगों की बात हो रही है जो मुसल्मान नहीं है जो शराब को हराम ही नहीं समझते जो सूर को हराम नहीं समझते करते जो इसलाम को कबूल नहीं करते इन से जंग करो यहां तक के जलील होकर अपने हाथ से जिजिया दे तो भाई यहां मुसल्मानों के खिलाफ जंग करने के लिए नहीं कहा जा रहा आप जूर बोल रहे हैं यहां उन लोगों से जंग करने के लिए कहा जा रहा है जो मुसल् बोल भाई क्या हो इसकी आवाज आ रही है अमिद आज इसका फिर शॉट बनेगा रूपना नहीं आ रही आवाज हालो हा बोल भाई आपको सुनाई नहीं दे रहा था न इसलिए हाँ मैंने आपको अभी बताया कुरान की जो आयत है इसलिमानों के लिए नहीं है तो भाई यहां पर कहीं पर भी पॉइंट आउट किया या स्पेसिफिक लिए लिखा हुआ है कि हिंदू या प्रिक्रिश्चन लोग के कहीं लिखा है या बताइए आप सौंचा ले जाते या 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 बात कर स्टीम में बैटके हैं आप लोगों की आप लोगों का आई क्यू लेवल इतना गिरा हुआ है इतना डाउन है के हमको फिर एक्जांपल्स देने पड़ते या आप सौंचा ले जाते हैं भाई में पूरी दुनिया जाती है इक क्षा आप भी जाते हैं न अच्छा वहां पर मेल टॉयलेट में जाते हैं कि आप dyed टॉप कर फिमेल टॉफृक्त करां आप तरे कुछ समझा रहाँ भाई ढोल तो सही आए जाते हैं तुम्हारा नाम लिखा हुआ है उदर आपका नाम मेल है मेल मतलब तो हम लोग होते हैं लड़के लोग लड़के लोग होते हैं उसमें जरूरी ने ना स्पेसिफिकली आपका नाम भी लिखा जाए तब आपको एंट्री होगी तो स्पेसिफिकली लिखो जेंडर तो लिखा होता है ना जेंडर लिखा हुआ है ना आपका नाम तो नहीं लिखा हुआ है अरे भाई इसका मतलब लड़का देख आप दोनों चीज़ को बहुत डिफरेंशेट कर रहा है पहली बात यह पहले इतना समझो पहले आपका एक्जाइक नाम तो नहीं लिखा हुआ है नए लिखा हुआ है में लिखा हुआ है male लिखा हुआ है और आप male category में आते हो उसी तरीके से female toilet है आप अंदर जा नहीं सकते ये कहकर कि भाई यहाँ पे मेरा नाम लिखा नहीं हुआ है कि मैं नहीं जाओ उसमें only female जब लिखा हुआ है that means कि सिर्फ female वहाँ पे जाएंगी नाम specifically होने की ज़रुवत नहीं होती है इसी तरीके से तो इसका मतलब लिखा हुआ हुआ था तो इसका मतलब सिर्फ टॉइलेट लिखा हुआ था नाई male नाई female लिखा हुआ था ज़रुवत ही नहीं इसका मतलब हाँ एक्जाट्ली वहाँ पे लक्षन बताए जा रहे हैं कि कौन अंदर जाएगा कौन नहीं जाएगा सुन तो सही नहीं आप गलत इंटरपेट पेटिशन कर रहा हुआ यहां पे यहीं वे तो सही है ना एक बात बता क्या हिंदू अल्ला पर इमान रखते हैं यहीं आप लोग की धोके बाजी और दगा बाजी है कि आप लोग यहाँ जूट का सहरा लेते ये सोचिए आप लोग के यह कह रहा है कि मुझे नहीं मालूम हिंदू अल्ला को मानते हैं नहीं मानते अभी यहां जितने हिंदू है अगर मानते होते तो वो मुसल्मान नहीं होते रब सब का एक ही है ठीक है तो इसका मतलब यह नहीं कि मानने वाद अच्छा अगर रब सब का एक है तो तुम शीराम को खुदा मानोगे क्या बोल रहे हैं? मैं ये बोल रहे लाओं कि अगर रब सबका एक है तो आप शीराम को खुदा मानोगे तो बोलो शीराम मेरे खुदा है बोलो तो भाई अगर शीराम खुदा है तू लोग मानते न तू मानता है क्या नहीं मैं क्यों मानो exactly, जैसे तू नहीं मानता शीराम को खुदा, उसी तरीके से वो तेरे अल्ला को खुदा नहीं मानते तो भाई वो लग तो उसकी perspektive है ना देखने का, वह was किसी का भी perspective है यही मैं कहना चाह रहा हूँ कि इनसानों का अलग अलग perspective होता है और उसी के साथ उनको जीने देना चाहिए लेकिन तुमारा कुरान कहता है कि जो हमारे परस्पेक्टिव को नहीं माने उनसे जंग करो और यहां तक कि वो जलीलों के गुंडा टैक्स जिजिया न दे दे यही तुझे समझा नहीं कोशिश कर दाओ कि जिसका जो परस्पेक्टिव है इसलिए वो अल्ला बोलता है कि वो लोग सही इमान पे आए वो जो भटके है ना जो हिंदू क्रिस्टन बनके लाने के लिए उनसे जंग करना है जंग नहीं करना है वो बस एक समय होता है जंग करो पुरान में जंग नहीं होता है जो तुम लोग बोले हों जंग वो भिल्कुल जंग नहीं है जंग मतलब कैस्व क네 तो तेरे कुरान लेटिया भाई तेरे घर में कुरान है बहु भाई ये हमारा कुरान हो गया भी एक रहा यह हमारा गुद्ध तु अभी घर पे है हां सोगे लाए जरा उठके जरा कुरान लेकर आरे लाए जरा मेरे लिए अब अब तक तु अपना कुरान लेकर आता है आता है आरे तु इसा कैसा बोल सकता है कि लेगे अपना कुरान लेकर आम सॉरी भाई तेरे से इतने लो आईक्यू लेवल बंदे से तो मैं बात ही नहीं कर सकता हूँ अच्छली लो आईक्यू लेवल नहीं है तेरा तुम लोग धोके बाज हो और इसका भी शौड बना के डाल देना कि ये बोल रहे ला था कि ये इसका कुरान नहीं है ये मुसल्मानों का कुरान नहीं है ये मुर्तदों का कुरान है जो मैंने अभी पड़ा है इसका शौड बना के डालना और इसके दोस्त लोग जो देख रहे हैं है वो जाके इसकी तुमारे वहां के जो मज़ीद होगी वहां पर जाके बताना कि ये हमारे कुरान को मुर्तदों का कुरान कहता है येस ही इस डूइंग डूइंग इट ऑन परपस पहले वो स्पेसिफिक नाम नहीं लिखा है पहले बोल रहा था फिर उसको सौचाली की मिस्साल देनी पड़ी और उसके बाद बोल रहा हमारा कुरान ही नहीं है यह आप लोगा कुरान है तो यह लोग जो है ना यह दगावाज होते हैं दोके बाज होते हैं तो आप लोग की दगावाज ही हम यहाँ पे उजागर करके फिर आपको पिछवाडी पे एक लात मार के कहते हैं कि अगर अपना कुरान नहीं ल जाएए, don't join next time.